जेई एई पेपर लीक में नौ पर केस दर्ज। Hey friends, welcome back to my YouTube channel. तो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं, patwari lekhpal का पेपर जो है लीक हुआ था और उसी के साथ जो जेई एई प्रवक्ता भर्ती थी वो भी जो है धांधली की चपेट में आ चुकी थी। और अभी यहाँ पर देखिए, जो जेई एई का पेपर था इस पर जो है नौ लोगों पर केस दर्ज हो चुका है। uttarakhand लोक सेवा आयोग का एक और अनुभाग अधिकारी, भाजपा का पूर्व मंडल अध्यक्ष भी शामिल। तो यहाँ पर संजीव चतुर्वेदी के बाद एक और जो अनुभाग अधिकारी है वो भी जो है इसमें पकड़ा गया है। uttarakhand लोक सेवा आयोग को patwari भर्ती लिखित परीक्षा के साथ ही अवर अभियंता जेई और सहायक अभियंता एई की भर्ती परीक्षा का प्रश्न पत्र भी लीक होने के मामले में नौ लोगों पर केस दर्ज किया गया है। इसमें आयोग के एक और अनुभाग अधिकारी समेत भाजपा का पूर्व मंडल अध्यक्ष भी शामिल है। उसने दस दिन पहले ही इस्तीफा दे दिया था। patwari पेपर लीक के खुलासे के दौरान ही जेई एई भर्ती परीक्षा भी सवालों के घेरे में आ गई थी। ये जो परीक्षा थी, दोनों परीक्षाएं अड़तालीस हजार बच्चों ने दी थी। अब यहाँ पर देखिए, आप जानते हैं परसों बारह को जो है फिर से patwari lekhpal का पेपर होना है और लगातार धांधलियों में जो अधिकारी हैं, अनुभाग अधिकारी, वो जो है पकड़े जा रहे हैं। निलंबित अनुभाग अधिकारी संजीव चतुर्वेदी और दूसरा अनुभाग अधिकारी संजीव कुमार और इसकी जो संजीव चतुर्वेदी की पत्नी थी, शिक्षक राजपाल, राजपाल का भतीजा संजीव कुमार, ये सारे जो है इन पर जो है केस दर्ज हो चुका है। तो यहाँ पर जो कोचिंग सेंटर्स हैं, खासकर जो हरिद्वार रुड़की के हैं सेंटर, उन पर जो है मेन नज़र जो है प्रशासन की बनाई हुई है, क्योंकि यहाँ से जो टॉप रैंक के अभ्यर्थी हैं वो सारे एक ही सेंटर के निकले हैं। हो सकता है कि इसमें भी कुछ जो है मिली भगत हो, दोनों परीक्षाएं हो सकती है निरस्त। माना जा रहा है कि आयोग एसआईटी की रिपोर्ट मिलने के बाद परीक्षा को निरस्त कर सकता है। पर जो लोग परीक्षा पास कर साक्षात्कार की तैयारी कर रहे थे उन लोगों को जो है तगड़ा झटका लगा है और लगेगा ही दोस्तों, क्योंकि जो है इन लोगों की धांधली के चक्कर में जो अच्छे अभ्यर्थी हैं वो बेचारे भी जो है पीछे जा रहे हैं। तो आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे एक नई सूचना के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।